नमस्कार। कक्षा आठवीं के भाषा के सातवें पाठ धूप की उष्मित छुवन को लेकर प्रस्तुत हैं। हमारे बटरफ्लाई चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस पाठ का स्वाध्याय हल करेंगे। शुरुआत करते हैं शब्द वाटिका से। कदरदान यानी गुणग्राहक, जो गुणों को समझे। रागिनी यानी गीत संगीत। सहगान माने कई आदमियों का एक साथ मिलकर गाना, समूह गान। परवाज यानी उड़ान। उष्मित माने गर्म। साज यानी वाद्य। सूचना के अनुसार कृतियां करो। रिक्त चौखट में सुयोग्य उत्तर लिखो। अब तक कभी से उदासीन रहने वाली दुनिया, सपनों से परेशान होने वाली नींद, आज कदरदान होने वाली दुनिया, फूलों में दिखाई देने वाला नया अंदाज। संजाल पूर्ण करो। बसंत ऋतु के आने से हुए परिवर्तन, पंखों में चिड़ियों की नई परवाज आ गई, हवाओं में मधुर खुशबू फैल गई, दिशाओं में बज रहा कोई साज है, कंठों में गांव की नई आवाज उग रही है। कविता की अंतिम दो पंक्तियों का सरल अर्थ लिखो। हमने अभी आपको अर्थ बताया, अंतिम दो पंक्तियों के अर्थ को लिखना है। अभी हमने कविता का अर्थ है आपको जब हमने पाठ पढ़ाया था हमारे पिछले वीडियो में हमने इसमें अर्थ दिया हुआ है। कल्पना पल्लव, जो बीत गई सो बात गई, इस संदर्भ में अपने विचार करो। जो बीत गई, किसी भी प्रकार की बात हमारे बीच होती है या किसी के बीच होती है तो उसे भूल जाना। बात किस प्रकार की बात, जैसे किसी प्रकार की समस्या हो और उलझन हो तो उन बातों को भूल जाना ही ज़्यादा अच्छा रहता है। इसलिए बीती हुई बातों को ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। इसलिए यहाँ कहा गया है कि जो बीत गई सो बात गई। सदैव ध्यान में रखो, प्रकृति में निरंतर अनुशासन दिखाई देता है। जैसे प्रकृति क्या, सूर्य, पृथ्वी, नदियाँ, ये सब जंगल, पहाड़, ये सब प्रकृति प्रदत्त चीजें हैं। इनमें अनुशासन दिखाई देता है। जैसे सूर्य प्रतिदिन अपनी एक निश्चित दिशा में उगता है, अपनी एक निश्चित समय पर दिखाई देता है और सूर्यास्त होता है, सूर्योदय होता है। पृथ्वी निरंतर अपने अक्ष पर घूमती है और सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। नदियां हमेशा बहती रहती हैं। इस प्रकार से ये दिखाई देता है कि प्रकृति निरंतर अनुशासन में रहती। पाठों में आए हुए वाक्य के प्रकार अर्थ के अनुसार 5 उदाहरण लिखो। अब अर्थ के अनुसार अगर हम लेते हैं तो अर्थ के अनुसार 8 प्रकार के वाक्य होते हैं। विधिवाचक या विधानार्थक, निषेधवाचक या निषेधार्थक वाक्य। 8 प्रकार की विधिवाचक या विधानार्थक वाक्य, निषेधवाचक या निषेधार्थक वाक्य, आदेशात्मक वाक्य, प्रश्नार्थक वाक्य और विस्मयादिवाचक और इच्छावाचक, संदेहवाचक और संकेतवाचक, ये 8 प्रकार होते हैं अर्थ के अनुसार वाक्य के प्रकार। अब हम कविता में से ही उस 5 प्रकार के उदाहरण लिखेंगे। जैसे यहां देखिए, जाने क्या हुआ आज कदरदान हो गई, तो यहां पे प्रश्न है, यहां क्या तो ये प्रश्नवाचक विधान वाक्य हो गया। उसके बाद है पल भर को नहीं, यहाँ नकारात्मक शब्द हो गया नहीं, पल भर को नहीं चैन से छुपाया आदमी, तो निषेधात्मक वाक्य। पेड़ है खुश कुछ समझकर आ रहा है, कुछ संकेत यहाँ मिल रहा है कि ऋतुराज आ रहा है, ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि पेड़ खुश है कि ऋतुराज आ रहा है, ऐसे संकेतवाचक है। विधानार्थक वाक्य, दिख रहा कुछ आज फूलों में नया अंदाज है, ये विधानार्थक वाक्य है, यहाँ कार्य पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा। भूल जाओ, भूल जाओ यानी यहाँ आदेश दिया जा रहा है, भूल जाने को कहा जा रहा है, तो कल तलक के वक्त की नाराजगी, ये आदेशात्मक वाक्य है। तो ये हमारा प्रश्न यहाँ पे इस तरह के पूरा होता है। अगला है निम्न शब्द शुद्ध करके लिखो। प्रकृति प्रकृति, शक्ति शक्ति, मैं मैं, नहीं नहीं। छुट्टियों में आयोजित संस्कार वर्ग के आयोजक के नाते आकर्षक विज्ञापन तैयार करो। मैंने समझा अपनी पहचान के लोगों से मिलने पर राह आसान हो जाती है। बसंत के आने से सभी प्राणी वनस्पति प्रसन्न हो जाते हैं। इस प्रकार से हमारा इस पाठ का स्वाध्याय समाप्त होता है। धन्यवाद।